जय हिंद दोस्तों, आज की वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में बात करने वाले हैं प्रधानमंत्री आवास योजना आवेदन आप कैसे करेंगे और आपके लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, आप पात्र हैं या अपात्र हैं, आप कैसे देखेंगे। तो दोस्तों इस बार दो हज़ार तेईस के Awas Yojana के ऑनलाइन फॉर्म होने लगे हैं, तो आप अगर पात्र पाए जाते हैं तो आप अपना आवेदन कर सकते हैं। इस वीडियो में हम पूरा प्रोसेस बताने वाले हैं, चलिए स्टेप बाय स्टेप समझते हैं। चलिए आप मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर आते हैं और आप किसी भी ब्राउज़र को ओपन करेंगे, सर्च बार में सर्च करेंगे माई स्कीम। अब my scheme dot G O V search करेंगे तो आपके सामने इस कंडीशन से एक लिंक मिलेगी माई स्कीम। आपको यहाँ पर एक बार और क्लिक करना है। क्लिक करते ही दोस्तों आपके सामने इस कंडीशन से माई स्कीम का पोर्टल आपके सामने लॉगिन हो जाएगा। और यहाँ थोड़ा आप स्क्रॉल डाउन करेंगे, आप नीचे की साइड जाएंगे और आपको यहाँ पूरा सारा डाटा इंग्लिश में देखने के लिए मिल रहा है। तो आप सबसे पहले यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। थ्री डॉट पे क्लिक करते ही आपको यहाँ हिंदी पर क्लिक करना है। जैसे ही आप हिंदी पर क्लिक करते हैं तो आपका पूरा डाटा आपको हिंदी में देखने के लिए मिलेगा और आप आसानी से यहाँ पढ़ सकते हैं। आपको यहाँ दस नंबर पर एक ऑप्शन मिलेगा आवास और आश्रय, आपको यहाँ क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे तो आपके सामने पूरी डैशबोर्ड इस कंडीशन से खुल जाता है। और आप दोस्तों यहाँ पर थोड़ा आपको बड़ा दिख रहा है, इस वजह से आप यहाँ थ्री डॉट पर जाएंगे और आपको एक बार यहाँ क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे और आपको डेस्कटॉप साइट का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ चेक करना है। ये यहाँ आपको आवास दिख रहा है और आपको आवास एवं आश्रय का एक लोगो दिख रहा है। आप यहाँ थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे। अब आप देखेंगे यहाँ पर आप प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी, अगर आप शहरी से हैं तो आप यहाँ एक बार क्लिक करेंगे। अगर आप ग्रामीण हैं तो आप थोड़ा नीचे के साइड आएंगे, आपको नीचे की साइड जाना है और आपको यहाँ मिलेगा प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण, आपको यहाँ एक बार क्लिक करना है। क्लिक करते ही दोस्तों आप इस कंडीशन से यहाँ पूरा क्राइटेरिया पढ़ सकते हैं। प्रधानमंत्री आवास योजना यहाँ पे देखेंगे, यहाँ फुल विवरण दिया गया है, फायदे, पात्रता, अपवाद, आवेदन प्रक्रिया। आवेदन प्रक्रिया आप यहाँ से देख पाएंगे, आवश्यक दस्तावेज, आपके डॉक्यूमेंट क्या लगेंगे। तो दोस्तों यहाँ देखते हैं, आपको बताते हैं यहाँ पर अगर आप पात्र किस कंडीशन से पाए जाते हैं, आवेदन करने के लिए ये पात्रता होनी चाहिए। अगर आपके पास घर नहीं है, बेघर परिवार है तो वो उसमें अप्लाई कर सकता है। जिन परिवारों के घरों में शून्य या दो कमरे हैं जिसमें कच्ची दीवारें हैं, छत है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। परिवार जिसमें पच्चीस वर्ष से अधिक आयु वाला कोई भी साक्षर व्यक्ति, पढ़ा लिखा अगर व्यक्ति है पच्चीस साल से ऊपर, तो वो वहाँ अप्लाई कर सकते हैं।
परिवार में जिसमें सोलह से उनसठ वर्ष की उम्रता में कोई वयस्क पुरुष नहीं है तब आप अप्लाई कर सकते हैं। जिस परिवार सोलह में सोलह से उनसठ वर्ष के बीच उम्र वाला कोई वयस्क सदस्य ना हो या कोई भी सदस्य ना हो, यहाँ पुरुष की बात है, यहाँ सदस्य ना हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। बिना साक्षर सदस्य वाले दिव्यांग एवं अगर आप विकलांग वगैरह हैं और आप पढ़े लिखे नहीं हैं और आपके घर में कोई इनकम नहीं है तो आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। भूमिहीन परिवार जिनके पास ज़मीन नहीं है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजाति, अन्य आप किसी भी जाति से आते हैं, यहाँ कोई उसका कोई प्रोसेस अलग नहीं है। अब आते हैं अपवाद में। अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपके पास क्या है तो नहीं कर पाएंगे। तो चलिए अपवाद में क्लिक करते हैं। जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे, जिन उम्मीदवारों के पास एक मोटरसाइकिल, दोपहिया वाहन, तिपहिया वाहन, चार पहिया और कृषि उपकरण या मछली पकड़ने की नाव में ऐसे उम्मीदवार जिनके पास मोटर चालित दोपहिया, तिपहिया, चार पहिया और कृषि उपकरण या मछली पकड़ने की नाव है तो वो व्यक्ति यहाँ पर अपना आवास के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। दूसरी कंडीशन देखेंगे, जिन उम्मीदवारों के पास किसान क्रेडिट कार्ड, के सी सी और जिन जिनकी सीमा पचास हज़ार रुपये से अधिक से अधिक या उसके बराबर है तब भी आप यहाँ अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तीसरी कंडीशन देखेंगे आप, कोई भी परिवार जिसमें कम से कम एक सदस्य है जो सरकारी सेवाएं कार्यरत कार्यरत है या प्रति माह दस हज़ार रुपये की धनराशि कमाता है तब आप यहाँ अप्लाई नहीं कर पाएंगे। चौथे ऑप्शन में देखेंगे, कोई भी व्यक्ति जो आयकर पेशेवर या भुगतान करता है या एक रेफ्रिजरेटर या लैंडलाइन फ़ोन कनेक्शन का मालिक है तब आप यहाँ अप्लाई नहीं कर पाएंगे। चलिए यहाँ बताते हैं आपके दस्तावेज क्या लगेंगे। आप यहाँ दस्तावेज पर क्लिक करेंगे तो दस्तावेज में दोस्तों आपके पास आधार कार्ड नंबर होना चाहिए। आधार कार्ड उपयोग करने के लिए लाभार्थी की लाभार्थी की ओर से सहमति दस्तावेज, मनरेगा पंजीकरण लाभार्थी का जॉब कार्ड होना चाहिए, स्वच्छ भारत मिशन एस बी एम के लाभार्थी की संख्या और बैंक खाता विवरण होना चाहिए। अगर आपके पास ये सारे डॉक्यूमेंट हैं तो आप बड़े ही आसानी से ऑनलाइन कर सकते हैं आपके पात्रता के हिसाब से। चलिए आवेदन प्रक्रिया हम बताते हैं। दोस्तों यहाँ पर ऑनलाइन प्रक्रिया ऑप्शन दिया गया है। Awas Yojana का आवेदन करने के लिए एक जो अधिकारी होते हैं उनके पास I D password होता है, आवेदन करने की जिम्मेदारी दी जाती है। तो दोस्तों ये उन्हीं के पास होता है जो अधिकारी हो सकते हैं। तो आप अपने डॉक्यूमेंट को अपने प्रधान के ज़रिए अपने सेक्रेटरी या ब्लॉक में आप जाएंगे तो ब्लॉक के जो अधिकारी लोग होते हैं वो आपका फॉर्म देख करके और आपका अप्लाई करेंगे तभी यहाँ से हो सकता है। तो ये ऑनलाइन प्रक्रिया उनके यहाँ से ऑनलाइन है। अभी आपको ऑफलाइन ही डॉक्यूमेंट देने होते हैं, ये डायरेक्ट अब ऑनलाइन नहीं अप्लाई होता है। तो दोस्तों जानकारी अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।